हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सबका sadhna real blog channel में। I hope friends आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स इस समय मैं डालूँ तो क्या डालूँ, ब्लॉग में ज़्यादा बना नहीं पाती हूँ और इस तरह चल रहा है सारे सोशल मीडिया में कि घर वाले भी बोलते हैं कि यार यहाँ तो बड़ी गंदगी है, कुछ भी होता है सीधे वायरल कर देते हैं, किसी से दोस्ती होती है वहाँ दुश्मनी बना लेते हैं, इधर उधर करते हैं। बहुत ताज़ा ताज़ा एग्जाम्पल है अभी अभी मनीषा और sachin वाला। मनीषा, नेहा, sachin, नीतू, अलका, सुमित, कितने लोग हैं जो एक चंगुल में फंस गए हैं, चारों तरफ से घेर लिए गए हैं। और ये सारे जानते हो एक समय भी बहुत अच्छे दोस्त थे, सभी जितने लोगों का मैं नाम ले रही हूँ बहुत अच्छे दोस्त थे। तो आजकल इनका पंगा चल रहा है और आमने सामने से पंगा ये लोग नहीं ले रहे हैं, सीधा सोशल मीडिया से लड़ रहे हैं। वो अपनी वीडियो डाल के लड़ रहा है, वो अपनी वीडियो डाल के लड़ रहा है, मतलब सभी ना अपना अपना हाथ सेक रहे हैं। किसी एक बंदे बंदी की गलती है, पूरे लोग उसी में जुट गए हैं, पूरी सोशल मीडिया उसी में चली गई है। मैं जब भी अपना यूट्यूब चैनल खोलती हूँ, यूट्यूब खोलती हूँ तो होम पेज में उन्हीं की वीडियोज आती हैं, मनीषा sachin की और सरिता, नीतू, जितने लोग मिलके कभी ब्लॉग शूट करते थे, फंक्शन में जाते थे, मस्ती करते थे, एक दूसरे की वीडियोज में आते थे, वो आज दुश्मन बन चुके हैं। और आज वो लोग व्यू कमा रहे हैं, किस लिए कि मनीषा, sachin, नेहा की लाइफ ख़राब हो रही तो हम भी इसी में हाथ सेंक लें। और इसमें मैं भी अछूती नहीं हूँ फ्रेंड्स, मैंने भी इन सब लोगों के विषय में वीडियोज़ डाले हैं। ये नहीं कहूँगी कि मैंने नहीं हाथ सेका है, लेकिन मैं ऐसे नहीं बोल सकती हूँ कि आप कह दो कि साधना दिवस अपना छोड़ के दूसरों के चक्कर में लग गई है। नहीं, मैं अपना ब्लॉग भी बनाती हूँ कभी कभार, है अभी ब्लॉग शूट किए हुए, लेकिन उन्हें एडिट नहीं कर पाई हूँ तो नहीं डाली हूँ। जब बड़े बड़े यूट्यूबर्स लड़ रहे हैं तो हम तो छोटे मोटे, हम किस खेत के मूली हैं, लेकिन फिर भी एक शब्द हम अगर बोल देंगे आप लोगों के लिए तो शायद आप लोग समझ पाएँ। आज मैंने यूट्यूब खोला तो मुझे सीधे नीतू जी की वीडियो मिल गई, neetu_maina, नीतू मेहरा क्या कहते हैं, इसी तरह नाम है, छोटी सी है, सावली सी। तो नीतू रो रो के बता रही थी कि भाई ने मुझे नमक हराम कह दिया कि मेरा ही नमक खाई, कहते हैं ना जिस पत्तल में खाओ उसी में छेद करना, ये वो सारी चीज़ें नीतू बता रही थी। और सही भी है, जिससे दोस्ती करो, अगर कभी दुश्मनी हो जाए तो उससे भी दुश्मनी मत करो, दोस्ती ही रखो, किसी से इधर उधर बुराइयाँ मत करो, क्योंकि दोस्ती दुश्मनी ऐसी होती है, कुछ चीज़ें मन में रहती हैं, कुछ चीज़ें बाहर आ जाती हैं, और जो मन में रह गई बात वो रह ही जाती है। ज़रूरी नहीं है कि उसे आप ओपन ही कर दें, और जो आप कह देते हैं वो जीवन भर के लिए एक कलंक बन जाती है, क्योंकि बात आपने शायद उस समय की स्थिति देख कर कह रहे हो, लेकिन आगे की स्थितियां कब कितनी कैसी बदल जाए हम आप कोई भी नहीं जानता। तो इसी तरह नेहा और sachin मनीषा का भी चल रहा है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि sachin को जेल भेजेंगे, तो sachin की इतनी बड़ी गलती नहीं है कि sachin को जेल भेजा जाए, क्योंकि मैं इतना मैं भी मानती हूँ अगर नेहा गलत ना होती तो sachin ना होता गलत, क्योंकि लड़कियों औरतों का ही काम होता है जेंट्स से हिसाब से रहना, ठीक। लड़के लोग तो कहीं जाएंगे आएंगे, घूमेंगे टहलेंगे, बात करेंगे, इससे करेंगे उससे करेंगे, सब चल जाता है, उनको लोग ज़्यादा बदनाम नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप लेडीज़ हैं जैसे नेहा, सबसे ज़्यादा यहाँ नेहा की स्थिति ख़राब है क्योंकि वो लेडीज़ है, प्लस उसकी भी शादी होने वाली है। अब sachin को किस वजह से जेल भेजा जाएगा मैं नहीं जानती, लेकिन मेरी नज़र में sachin की गलती नहीं है। sachin मान लो अगर एक सेकंड के लिए गलत हुआ भी होगा तो उसमें नेहा को अपना स्टैंड लेना चाहिए, कहना चाहिए कि ये सारी चीज़ें गलत है, तुम ऐसा मत करो sachin, तो शायद sachin को रास्ता मिल जाता, वही रास्ता दिख जाता, वो शायद कोई गलती ना करता। लेकिन नेहा ने भी उसे मुस्कुरा के बुलाया, आइए हमारे घर आइए, यहाँ आइए, वहाँ घूमते हैं, ये है वो है। और मनीषा बेचारी क्या सोच रही थी कि यहाँ सब भाई बहन वाला रिश्ता चल रहा है, सब बड़ा प्योर है। प्योर कुछ नहीं होता है, हर जगह कलंकित करने वाले लोग होते हैं दुनिया में। तो अपने आप को इतना ज़्यादा वो समझदार मत समझ लिया करिए कि हाँ हम मैं तो बड़ी समझदार हूँ, मेरे हस्बैंड को मैं सारी छूट दे दूँगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आ गई प्रॉब्लम ना। सरिता भी परेशान है। वैसे सरिता की लाइफ में हमेशा देखती थी, सरिता जेठू वाली हमेशा देखती थी फ्रेंड्स, क्या था उनकी लाइफ में, उनके हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, उनकी लाइफ में देखने से एक मोटिवेशन मिलता था कि वाह क्या बात है, ऐसे रहते हैं वाइफ हस्बैंड, ये सारी चीज़ें हैं। और रही बात प्रेगनेंसी की नेहा के, तो प्रेग्नेंट तो शायद नहीं है। फ़ोन में बातें हो रही थी, उस रिकॉर्डिंग में हो रही थी, मैं उस पर ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, क्योंकि मान लो कोई बदनाम करने के लिए रिकॉर्डिंग डाला हो ना, कभी कभी चिढ़ में कुछ लोग बदनाम भी करने लगते हैं, ये नहीं सोचते हैं कि आगे शायद स्थितियाँ बदल जाए, फिर से नेहा की और मनीषा की दोस्ती शायद हो जाए, जीरा में नमक जैसा काम करेंगे, क्या ज़रूरत है, जीरा को जीरा रहने दो, जब वो आपको दिखेगा तो आप खुद ही जान जाएंगे, कहने की ज़रूरत नहीं है, मुंह से मत कहो किसी को कुछ। मैं भी फ्रेंड्स साथ धूप में बैठी हूँ, पीछे तरफ अपने बैठ के आप लोगों से बातें करने लगी। ब्लॉग तो है मेरा सूट एक छोटा सा, लेकिन उसे मैंने एडिट नहीं करा है अभी तक, ना ही अपलोड करने की हिम्मत है। वीडियो चलते भी नहीं हैं ज़्यादा मेरे, तो मैं और थोड़ी सी डिप्रेस हो जाती हूँ, लगता है क्या बनाऊँ फालतू, परेशान होती हूँ। और धूप हल्की हल्की है, ठंडी का मौसम आ गया है तो भी लगता है चले धूप में घंटे दो घंटे बैठें। लोगों का खाना बन रहा है, मेरा नाश्ता हो गया है, सब्जी पराठा मैंने सुबह सुबह बनाया था। बच्चे गए स्कूल, हस्बैंड गए स्कूल अपने, मैं ही अकेली थी तो मुझे लगा आप लोगों से बातें कर लूँ। नीतू की आज वीडियो देख रही थी, बहुत ज़्यादा रो रही थी। अभी का वीडियो नहीं है, शायद आप लोगों ने देखा हो, हफ्ते भर पहले का वीडियो है उनका।
रो रही थी कि यार ये वो, मुझे पता नहीं क्यों नीतू तो बहुत अच्छी लगती है, एकदम सीधी हंसलोन, मतलब हंसने में बिल्कुल बिंदास। तो ऐसे लोग ज़्यादा अच्छे होते हैं, दिल के मैल वाले नहीं होते हैं। और जो लोग थोड़े गुप्त चुप्पे टाइप के होते हैं उनमें आप हज़ारों कमियां देख सकते हैं, वो बताएंगे भी नहीं फिर भी दिखता है। और नीतू लोग क्या हैं, दिल की साफ़ हैं, हंसेंगी तो खुलकर, रोएंगी तो खुलकर, बोलेंगी तो खुलकर। मैं नीतू के सपोर्ट में क्यों हूँ पता नहीं, मेरी दोस्ती वोस्ती तो नहीं है, क्योंकि मुझसे आगे वो लोग बड़े यूट्यूबर्स कहे जाते हैं, तो सीधी सी बात है उनके साथ मैं थोड़ी ना अभी एडजस्ट हो पाऊँगी। जब लेवल के लोग होते हैं, कहते हैं ना दोस्ती बराबर वालों के साथ की जाती है, तो अभी उनके बराबर की नहीं हूँ यूट्यूब की दुनिया में। और मैं अपनी घर वाली लाइफ की बात नहीं कर रही हूँ, यूट्यूब की दुनिया में अभी मैं उनके बराबर नहीं हूँ। लेकिन हाँ, जो लोग अच्छे लगते हैं उनको कहना कोई बुरी बात नहीं है। अब चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। मनीष, अरे वो सुमित का तो बेचारे का बुरा हाल है। और हाँ, मनीषा की सासू माँ रो रही थी, उनको मैंने देखा। देखिए, एक किसी एक दो की गलती होती है, पूरा घर पूरा परिवार परेशान हो जाता है। मनीषा की सासू माँ कितना रो रही थी, उनकी वीडियोज मैंने देखी, और वो बार बार नेहा को ही कह रही थी। <laughs> तो भले आपके वो बेटे हैं, आपको सिर्फ उस लड़की को नहीं टॉर्चर करना चाहिए, उसे नहीं कुछ सुनाना चाहिए। अब सबसे पहले अपने बेटे से भी बात कर लो, शायद बेटे की आपकी गलती हो। ताली होती है ना, ऐसे करने में ऐसे बजती है, अगर एक हाथ से आप हिलाएंगे, ऐसे ऐसे हिलाते रहिए, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही। अगर आपने इसे किया, ये देखिए आवाज़ आई ना, तो कभी एक ताली से ताली बजती नहीं है, एक हाथ से ताली किसी ने बजाई नहीं आज तक। तो कैसे हो सकता है कि नेहा की गलती है sachin की नहीं है? हाँ, कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन गलती दोनों की है। तो आप सिर्फ उस लड़की को गाली दे रही हो, उस लड़की को परेशान कर रही हो कि उसकी मैं आंखें फोड़ देती, मुंह नोच लेती, ऐसा नहीं है। पहले आप अपने बेटे को थोड़ा सा समझाइए, फिर उसके बाद नेहा को कहिए। नेहा तो किसी और की लड़की है, जब आपके लड़के में ही खोट निकल आया, सबसे पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। जब सारी कमी आपको अपनी दिख जाए तब किसी और को कहो। ताली कभी एक हाथ से बजती नहीं है, दोनों हाथ आप हिलाएंगे तभी बजेगी। चाहे राधे राधे बोलिए उस ताली बजाते हुए, चाहे किसी को गाली दीजिए, ठीक है। चलो मैं भी ज़्यादा बात नहीं करती हूँ, सारे लोगों का वीडियो मैं भी देखती हूँ, होम पेज भी आती है, अभी सारे वायरल चल रहे हैं। खैर देखते हैं आगे होता क्या है फ्रेंड्स। मैं तो यही चाहती हूँ कि सब लोग हिल मिल के रहें। चार दिन की ज़िंदगी है, यूट्यूब की दुनिया में भी यही, इसे हम इंडस्ट्री कहेंगे। बहुत बड़े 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 से बड़े यूट्यूबर्स बन गए हैं। सौरभ जोशी ब्लॉग जो हैं, बताओ उनकी करोड़ों की कमाई डेली की है।
तो इसे हम इंडस्ट्री कहेंगे, सिर्फ यूट्यूब नहीं कहेंगे। यूट्यूब ये ऐप जो आया है बहुत सारे लोगों को करोड़पति भी बना गया है, बना रहा है। तो यहाँ आना कोई छोटी बात नहीं होती है, यहाँ पैसे कमाना कोई छोटी बात नहीं होती, बड़ी मुश्किल होती है, बड़ी प्रॉब्लम्स होती है, तब जाके कोई यहाँ से पैसे निकाल सकता है। किसी और के जेब से पैसे लेना अलग बात है, छीनना अलग बात है, चुराना अलग बात है। तो यूट्यूब पर जो जितने लोग आए हैं वो यूट्यूब से पैसे कमा रहे हैं, मतलब यूट्यूब उनको पैसे दे रहा है। क्यों? क्योंकि ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री बन चुकी है, इसको हम सिर्फ यूट्यूब नहीं कह सकते हैं। खैर, I hope आप सबको मेरी बातें कुछ अच्छी लगी होंगी। चलिए मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। कल ब्लॉग डालूंगी अपना। आज आप लोगों से मैंने बातें कर ली, मन था जो भी बोलने का मन था मैंने बोल दिया। I hope आप सब समझ पाए होंगे और देखते हैं क्या होता है। नीतू तो रो रही थी बहुत ज़्यादा। नीतू का रोना देख के मुझे बड़ा अजीब लगा, क्योंकि सीधी लगती है वो औरत मुझे। चलिए फिर मिलती हूँ कोई अच्छी सी वीडियो के साथ। I hope कि समझे होंगे आप। बाय, thank you. हमारा भी सपोर्ट करिए।